बाइंग नजर आ रही है, स्टॉक ढाई परसेंट ऊपर और दिन के ऊपरी स्तर पर कारोबार कर रहा है। इनफैक्ट अपने 52 वीक हाई के पास ये स्टॉक कारोबार कर रहा है। संतोष जी, क्या सलाह देंगे JSW Energy में?
और मुझे लगता है तेजी जारी रहेगी। कंसोलिडेशन के बाद फिर से मोमेंटम पकड़ रहा है स्टॉक में, एज ए इन्वेस्टमेंट पे भी इसमें बने रहना चाहिए और एज ए ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से भी लिया है। इमीडिएटली 525 का टारगेट है, उसके बाद 555 रुपए तक का टारगेट नजर आता है। नीचे जो स्टॉप लॉस बन रहा है वो बन रहा है आपका 507 रुपए का।
ठीक है, तो ये सलाह स्टॉक पर। लुपिन में भी हम देख रहे हैं कि अच्छी तेजी है, तीन परसेंट ऊपर ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। सत्रह सौ का आज स्टॉक ने अपना 52 वीक हाई भी बनाया। अगर ल्यूपिन की बात करें तो क्या करना चाहिए अक्षय ल्यूपिन में इन स्तरों पर?
क्षेत्र अगर आप देखें तो कुछ गिने चुने शेयरों में आज काफी अच्छा रुझान है, बाइंग, बाइंग की मोमेंटम देखने को मिल रही है। तो लुपिन एक शेयर है फार्मा में जहां पे एक पॉजिटिव मोमेंटम जारी है। मेरा मानना है कि 1750, 1750 ये स्तर छू सकता है मार्च सीरीज में, तो एक पॉजिटिव नजरिया है और बाइंग के एडिशंस देखने को मिल रहे हैं डेरिवेटिव सेगमेंट में, तो होल्ड करे या बाय करे लुपिन। यहाँ से डे ट्रेडिंग या बीटीएसटी वाला कैंडिडेट में थोड़ा सा डाउट है, आपको ये होल्ड करके एक 8 से 10 ट्रेडिंग सेशन का टाइम देना पड़ेगा। पर सपोर्ट बेस 1620 है, इसके नीचे आपका स्टॉप लॉस बनेगा और 1750 तक टारगेट एरिया बनेगा।
लुपिन पर नजरिया। बढ़ते आगे कुछ और स्टॉक्स को अपने रडार पर ले आते हैं। NMDC को जरा देखिए, आज हम देख रहे हैं कि यहाँ पर ढाई परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी नज़र आ रही है। पिछले पाँच दिनों में देखें तो लगभग सवा चार परसेंट से ऊपर ये स्टॉक भाग चुका है और इस पर एक फ्रेश व्यू लेते हैं और उसके साथ ही ज़रा मैं जोड़ूंगा एलआईसी को भी। बहुत सारे सवाल एलआईसी को लेकर हमारे दर्शक पूछते रहते हैं, तो एलआईसी और NMDC पर एक नज़रिया लेते हैं। संतोष जी, आपसे राय जानना चाहूँगा, सबसे पहले एलआईसी पर ज़रा राय दीजिए और उसके साथ ही NMDC पर भी अपना व्यू रखिए।
यस, एलआईसी की बात करें तो हमने एक अच्छी तेजी देखी थी स्टॉक, बट अभी कंसोलिडेशन फेज में चले गया है। व्यू अभी भी बुलिश है, हो सकता है छोटा मोटा अगर डिप मिल जाए आपको और करीबन साठ रुपए के आसपास तो बहुत ही अच्छा री एंट्री का मौका रहेगा। लेकिन अ, मेरे हिसाब से जैसे स्टॉक ऊपर में 1100 का लेवल क्रॉस करेगा फिर से तेजी बनेगी, तो जिसके पास है उसको बने रहना चाहिए। कोई फ्रेश एंट्री के लिए मौका ढूंढ रहा है तो कोई डिप मिलता है आपको 980 रुपए के आसपास तो देखिएगा।
और दूसरा स्टॉक NMDC.
हाँ, NMDC की बात करें तो मेटल स्पेस में मैं काफी बुलिश हूँ। मुझे लगता है कि इस मंथ मेटल स्टॉक्स आउट परफॉर्म कर सकते हैं। आज देखने को भी मिल रहा है कि आप देखो सारे मेटल स्टॉक्स में आउट परफॉर्मेंस है। NMDC भी ओवरऑल अप ट्रेंड में एक पचास दिन के मूविंग एवरेज से बाउंस बैक करते हुए नजर आ रहा है।
ढाई सौ रुपये का एक इमीडिएट टारगेट रहेगा। ढाई सौ क्रॉस करता है तो हमको दो सौ पैंसठ रुपये तक की भी अपसाइड देखने को मिल सकती है।
ठीक है, तो यहाँ पर 250 और ऊपर तक के लक्ष्य नजर आ सकते हैं। पॉजिटिव व्यू इस वक्त NMDC पर आता हुआ संतोष जी की तरफ से। एलआईसी की बात करें तो वहां पर आपको एक खास रणनीति जैसा उन्होंने सुझाया वो अपनानी होगी। स्टॉक एमएनएम फाइनेंस की बात करें तो यहाँ पर जो है वो एक रिकवरी नजर आई है। आज कुछ बिजनेस अपडेट भी इसके सामने आई हैं। इन दोनों स्टॉक्स पर जरा नजरिया दीजिए, एमएनएम फाइनेंस और इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस।
यस, दोनों स्टॉक की बात करें, दोनों स्टॉक वैसे अभी जाए तो consultation mode, India bull housing finance काफी लंबे समय से ऊपर में 210 के आसपास अटक रहा है, लेकिन नीचे 170 के नीचे भी नहीं जा रहा है। तो फिलहाल के लिए एक रेंज है इसकी 170 से 200 की एक ये रेंज मान के चलिए। इस रेंज के बाहर निकलेगा तभी कोई बड़ा ट्रेड मिलेगा। और इंटरडे बात करें तो यस स्टॉक प्रेशर में जरूर है, बट हो सकता है लोअर लेवल से 187, 188 के आसपास एक रिकवरी देखने को मिले। ऊपर में 195 का एक रेजिस्टेंस रहेगा। फिलहाल के लिए स्टॉक साइडवेज है, अवॉइड करें। एमएनएम फाइनेंस की बात करें तो ये भी थोड़ा सा साइडवेज है, लेकिन थोड़ा सा बुलिश बायस है, बिकॉज अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज ऊपर ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है। नीचे इसका सपोर्ट रहेगा 280 के आसपास का। इस पे व्यू जब स्टॉक 300 का लेवल क्रॉस करेगा तभी बड़ी तेजी आएगी। तो मेरे हिसाब से कोई ट्रेडर इस फ्रेश एंट्री की अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा है तो अभी अवॉइड करना चाहिए। मार्केट में दूसरी अपॉर्चुनिटी अच्छी है, यानी ये स्टॉक्स अभी कंसोलिडेशन में है।
ये नजरिया फिलहाल इन दोनों ही स्टॉक्स पे। चलिए बढ़ते हैं आगे, और जैसा कि मैंने सरकारी शेयरों में BHEL की भी चर्चा की, आज 12 साल के शिखर पर BHEL Share में क्या है तेजी के नए ट्रिगर्स, साथ ही इस पर एनालिस्ट्स की क्या राय है, इस पर पूरी जानकारी, पूरा ब्यौरा लेकर जुड़ रहे हैं मेरे सहयोगी अभिषेक सत्यव्रतम। अभिषेक, बताएं आखिर क्या फाइंडिंग्स हैं और किस तरह का नजरिया बन रहा है।
बीएचईएल में आज इंट्राडे में करीब करीब 14 परसेंट के आसपास का उछाल दिखा है और 12 साल की ऊंचाई पर शेयर पहुंचा है। दरअसल 26 जुलाई 2011 के बाद सबसे ऊपरी स्तर पर यह शेयर कारोबार कर रहा है। 1 सितंबर 2023 के बाद हम देख, देख रहे हैं कि शेयर में एक दिन की सबसे बड़ी तेजी है और आज दरअसल तीन ब्लॉक डील्स लगे हैं और उन ब्लॉक डील्स के चलते हम देख रहे हैं कि शेयर ने रफ्तार पकड़ी है। दो सौ अट्ठावन रुपए से लेकर दो सौ उनसठ रुपए पैंतालीस पैसे के बीच में करीब 40 लाख शेयरों के सौदे हुए हैं। अच्छा, सवाल उठता है कि अब ट्रिगर क्या है? ट्रिगर सबसे बड़ा यह है कि एनटीपीसी के बोर्ड ने सिंगरौली पावर प्लांट में सत्रह हजार एक सौ पिचानवे करोड़ रुपए के निवेश को मंजूरी दी है। तो उसका कनेक्शन बीएचईएल से क्या है? दरअसल इस पावर प्लांट को बनाने की यानी कि कंस्ट्रक्शन की जो इकलौती बोली लगाई थी वो बीएचईएल ने लगाई थी। इसके चलते आज हम देख रहे हैं कि शेयर में जबरदस्त रफ्तार है। ऑर्डर बुक की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर की पहली छमाही में करीब करीब एक लाख चौदह हजार करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक है।
इसके अलावा एनएलसी इंडिया से करीब करीब उन्नीस हजार करोड़ रुपए का तालाबीरा प्रोजेक्ट भी मिला था। उसके चलते हमने देखा था कि बीएचईएल के शेयर में रफ्तार आई थी और शेयर दो सौ रुपए के ऊपर निकला था। कोल टू केमिकल कारोबार के लिए अभी कुछ दिनों पहले Coal India के साथ इन्होंने जेवी किया है, जिसमें कि जेवी कंपनी दो हज़ार टीपीडी का अमोनियम नाइट्रेट प्लांट लगाएगी। म्यूचुअल फंड्स भी शेयर पर काफी बुलिश हो रहे हैं और दो हज़ार बाईस में, जून दो हज़ार बाईस में जो निवेश उनका था, जो स्टेक था डेढ़ परसेंट का, वो अब सवा छह परसेंट के आसपास पहुंच गया है दिसंबर तिमाही तक। BHEL के शेयर पर जो ब्लूमबर्ग के एनालिस्ट है, हालांकि उनका जो व्यू है थोड़ा सा बटा हुआ है। उन्नीस में से पांच एनालिस्ट की इस पर बाय की रेटिंग है, तीन एनालिस्ट की होल्ड की है और ग्यारह एनालिस्ट की सेल की रेटिंग है। हालांकि पोटेंशियल जो अपसाइड है मौजूदा स्तर से वो है करीब करीब छत्तीस परसेंट के आसपास की। एक तरह के व्यूज नहीं है, काफी डाइवर्जेंस है उसमें। अगर हम देखेंगे तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की बाई रेटिंग है, तीन सौ के लक्ष्य हैं, इंटीक की बाई रेटिंग है दो सौ तीस के लक्ष्य हैं, लेकिन जेफरीज की अंडर परफॉर्म की रेटिंग है नब्बे के लक्ष्य और कोटक इंस्टीट्यूशनल की, हालांकि थोड़ी सी पुरानी रिपोर्ट है ये, लेकिन फिर भी उनकी सेल की रेटिंग थी और पैंसठ रुपए का लक्ष्य उन्होंने सुझाया था। अगर हम BHEL के शेयर की चाल की बात करें तो आज तेरह चौदह परसेंट के आसपास का उछाल इंट्राडे है। महीने भर में ये करके तकरीबन इतना ही चला है ये शेयर ये, लेकिन छह महीने में करीब करीब डबल हो गया है, बयानवे परसेंट के आसपास की रिटर्न है। और अगर हम एक साल की बात करें तो दो सौ छप्पन परसेंट के सॉलिड रिटर्न BHEL के शेयर ने दिए हैं।
बिल्कुल, तो ये एक विस्तृत नजरिया, एक बेहतर रिपोर्ट आपके सामने हमारे सहयोगी अभिषेक सत्यव्रतम ने रखी और एनालिस्ट्स की क्या राय है वो भी आपके सामने रखी। और इसमें हमने जो खास चीज एक मेंशन की कि राय जो है वो बंटी हुई है, हालांकि जो लेवल्स हैं जिन पे बात हो रही है वो ऊपरी लेवल्स हैं जिनके बारे में नजरिया एनालिस्ट ने दिया हुआ है। चलिए एक और व्यू ले लेते हैं अक्षय भागवत जी से। अक्षय जी, BHEL पे एनालिस्ट की राय बंटी हुई नजर आ रही है, आ, उसके बावजूद अगर हम स्टॉक के आ, अगर हम पोटेंशियल को देखें लॉन्ग टर्म के लिहाज से, तो किस तरह का नजरिया आपको फिलहाल नजर आ रहा है?
जी प्रशांत जी, अगर लॉन्ग टर्म की बात की जाए तो जिस तर, जिस रफ्तार से चल रहा है, जिस रफ्तार से भागा है बेल, अब देखिए 70 से लेके 260, ये बहुत ही कम समय में ये दौर उसने तय किया है। तो यहाँ से इसका ऑल टाइम है करीबन 370 से 380 तक है। तो अगर लॉन्ग टर्म का आपका नजरिया है तो मैं तो इसमें 360 का टारगेट बना के चलूंगा। थोड़ा टाइम लग सकता है, साल भर का शायद इसमें टाइम लग जाए, पर 360 आने के चांसेस बहुत ही बेहतरीन लग रहे हैं। अगर मोमेंटम कैच करने वाली बात हो 267 है तो 280 आपको जल्दी दिख सकते हैं। तो पॉजिटिव व्यू रहेगा बेल में ऑन ऑल टाइम फ्रेम्स। अभी ट्रेडिंग के लिए भी सही है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए भी कोई मैं कहूंगा कि थोड़ा ओवर एक्सटेंडेड है पर मोमेंटम है तो आप अभी भी इसे खरीद सकते हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 230 पे और बाय या खरीदी करने की मेरी राय रहेगी बेल में।
ठीक है, एक बार फिर जो सरकारी शेयर हैं उनमें रफ्तार एक बार फिर और ये जोश भरी रफ्तार आ, कह सकते हैं नजर आई है। खासतौर पे BHEL, मॉइल और NTPC को देखें और बाकी भी सरकारी स्टॉक्स में इस वक्त जो रैली नजर आ रही है वो पूरे मार्केट को एक अलग तरह से ड्राइव कर रही है। NTPC जो हम देखें कि जय नए थर्मल प्रोजेक्ट को मिली मंजूरी के बाद यहाँ पर एक अलग तरह की रफ्तार नजर आई। BHEL देखिए जबरदस्त तेजी यहाँ पर नजर आई है। चलिए इस पर एक राय लेते हैं। अक्षय, आप बताइए, सरकारी शेयरों में खासतौर पे जिन शेयरों का मैंने नाम लिया उनके बारे में हम सुबह से चर्चा कर रहे हैं, इन शेयरों के अलावा आपको कहीं बेहतर संकेत मिल रहे हो तो उसके बारे में भी नजरिया दीजिए।
जी, गुड आफ्टरनून प्रशांत जी। सरकारी कंपनियों का रुख बहुत ही तेज है आज। अगर आप देखें तो BHEL तो आउट परफॉर्मर रहा है। यहाँ पे आप Coal India भी देख सकते हैं। आपने इस, इसमें आप अगर देखें तो एक पॉजिटिव सेटअप है, आज करीबन डेढ़ परसेंट ऊपर है। 450 का जो रेजिस्टेंस था उसको पार करा है और ये जो रिसेंट स्विंग हाई था 490 वहां की जाने की तैयारी कर रहा है। तो अगर बात करें तो भेल तो चल चुका है काफी, रही एनटीपीसी की बात, उसमें भी पॉजिटिव स्ट्रक्चर है, पावर कंपनियों का रुझान स्ट्रांग है, तो मेरे, मेरे हिसाब से वो भी एक बाय लिस्ट में हो सकता है। पर आप Coal India में भी ध्यान रख सकते हैं, 490 का टारगेट, 440 का स्टॉप लॉस, ये भी एक बेहतरीन ट्रेड बन सकता है। तो सरकारी कंपनी में बहुत ही अच्छी खासी मोमेंटम आज पकड़ी है और ये थोड़े शॉर्ट टर्म में जारी रहेगी, ये मेरा मानना है।